Hello friends, welcome to my YouTube channel school of knowledge. आज मैं आपके लिए जीव विज्ञान विषय की पाठ्य योजना लेकर आई हूँ, जिसका प्रकरण है कोशिका की संरचना। इसके पहले वाले Lesson plan में हम कोशिका के बारे में पढ़ चुके हैं, तो वहाँ से आप देख सकते हैं। आइए देखते हैं कि कोशिका की संरचना के लिए Lesson plan कैसे तैयार करेंगे। जैसा कि आपको पता है, हम सबसे ऊपर लिखते हैं पाठ्य योजना संख्या, उसके बाद लिखते हैं छात्राध्यापक और छात्राध्यापिका का नाम, फिर लिखते हैं विद्यालय का नाम, वहाँ पे वो विद्यालय वो होगा जहाँ पे आप ट्रेनिंग लेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद हम इस तरह से एक टेबल बनाते हैं जिसमें छह कॉलम होते हैं और इसके अंतर्गत कुछ इन बिंदुओं को ध्यान दिया जाता है। इसमें पहला है दिनांक, दिनांक वो दिनांक होगा जिस दिन आप शिक्षण कार्य करेंगे। ये कक्षा दूसरा है कक्षा नौ, ये कक्षा नौ के लिए बना है। विषय विज्ञान है, उप विषय जीव विज्ञान, चक्र एक है और अवधि चालीस मिनट की है। उसके बाद नंबर आता है प्रकरण का, तो प्रकरण है कोशिका की संरचना। प्रकरण के बाद हम लिखते हैं सामान्य उद्देश्य। सामान्य उद्देश्य जैसा कि आपको पता है कि सामान्य उद्देश्य जो होता है वो आपके विषय से संबंधित होता है और आपका विषय क्या है, जीव विज्ञान। तो आप जीव विज्ञान से संबंधित चार से छह उद्देश्यों को देते हैं कि इसको पढ़ने से बच्चों को क्या लाभ होगा। उसका नंबर आता है विशिष्ट उद्देश्य का। विशिष्ट उद्देश्य जो होते हैं तीन से पांच तरह के दिए जाते हैं। मैंने तीन तरह के दिए हैं, जिसमें पहला उद्देश्य है ज्ञानात्मक उद्देश्य। जैसा कि नाम से स्पष्ट है कि छात्र कोशिका की संरचना के बारे में जान सकेंगे, और दूसरा है छात्र कोशिका के कार्यों के बारे में जान सकेंगे, मतलब ज्ञान प्राप्त कर सकेंगे, जानकारी प्राप्त कर सकेंगे। सेकेंड है बोधात्मक उद्देश्य। जैसा कि बोधात्मक मतलब कुछ समझाने का कार्य करना है, तो इसके अंतर्गत आप लिखते हैं कि छात्र कोशिका की संरचना को समझ सकेंगे, छात्र कोशिकांगों की क्रियाविधि को समझ सकेंगे, ठीक है। उसका तीसरा उद्देश्य है क्रियात्मक उद्देश्य। इसके अंतर्गत हम लिखते हैं कि छात्र कोशिका में उपस्थित कोशिका अंगों के बारे में व्याख्या कर सकेंगे, और सेकेंड है छात्र कोशिकांगों का प्रयोगात्मक अध्ययन कर सकेंगे। उसका नंबर आता है सहायक सामग्री का। चूंकि आप पढ़ाने जा रहे हैं बच्चों को कोशिका, तो आपको जंतु कोशिका, पादप कोशिका तथा जीवाणु कोशिका से संबंधित एक चार्ट पेपर लेके जाइएगा, बच्चों को दिखाइएगा ताकि बच्चों को समझने में आसानी हो, ठीक है। उसका नंबर आता है पूर्व ज्ञान का। तो पूर्व ज्ञान में हम लिखते हैं कि छात्र कोशिका के बारे में सामान्य जानकारी रखते हैं। पूर्व ज्ञान के बाद नंबर आता है प्रस्तावना प्रश्न का। तो प्रस्तावना प्रश्न आपको पता है कि इसमें प्रकरण के लिए निकलवाया जाता है और उससे संबंधित प्रश्नों को पूछा जाता है जो कि बच्चों से के पूर्व ज्ञान से आधारित होता है। तो और आइए देखते हैं कि कैसे प्रकरण निकालेंगे इसके लिए हम लोग। तो इसमें शिक्षिका पहला प्रश्न करती है कि वह जीव जिनमें जीवन पाया जाता है क्या कहलाते हैं, तो बच्चे आंसर कर देंगे सजीव कहलाते हैं। फिर पूछा ये आंसर को लेके कि अपने आसपास पाए जाने वाले स, कुछ सजीव जीवों के नाम बताइए, तो बच्चे आंसर कर देंगे कि मनुष्य, गाय, पेड़ पौधे आदि जो है कुछ सजीव जीव हैं। फिर थर्ड पॉइंट पूछ, थर्ड क्वेश्चन बनाया कि मनुष्य, पेड़ पौधे तथा जंतुओं का शरीर किन सूक्ष्म सूक्ष्म इकाइयों से मिलकर बना होता है, तो बच्चे आंसर कर देंगे कोशिका से मिलकर बना होता है।
फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा कि कोशिका कितने प्रकार की होती है, तो बच्चे तुरंत बता देंगे कि कोशिका जो होती है दो प्रकार की होती है, प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक कोशिका होती है। ठीक है, फिर आप अगला क्वेश्चन पूछेंगे कि अच्छा ठीक है, तो यूकैरियोटिक कोशिका की संरचना कैसी होती है उसके बारे में बताइए, तो बच्चे क्या होंगे, संभावित आंसर देंगे। फिर चुप हो जाएंगे, जब चुप हो जाएंगे तो आपका उद्देश्य निकल जाएगा। उद्देश्य, फिर आप उद्देश्य कथन कहेंगे कि छात्रों आज हम लोग विज्ञान विषय के अंतर्गत कोशिका की संरचना के बारे में विस्तृत अध्ययन करेंगे। ठीक है, उसका नंबर आता है पाठ प्रस्तुतिकरण का। तो पाठ प्रस्तुतिकरण के लिए हम इस तरह से टेबल बनाते हैं। ठीक है, पहला है जैसे कि आप देख सकते हैं कि पाँच से छह कॉलम बनाए जाते हैं, तो आप अपने विद्यालय के फॉर्मेट के अकॉर्डिंग बना लीजिएगा। और हम आपको यहाँ पे कंटेंट प्रोवाइड कर रहे हैं जिसमें हमारा पहला शिक्षण बिंदु है कोशिका की संरचना। तो इसमें हम पहला पहले हम क्या करेंगे, बच्चों से कुछ विकासात्मक प्रश्न करेंगे। जिस तो हमने पहला प्रश्न पूछा कि शरीर की रचनात्मक तथा क्रियात्मक इकाई किसे कहते हैं, बच्चे आंसर करेंगे कि कोशिका को कहते हैं। फिर सेकंड प्रश्न पूछ लिया कि मानव शरीर कितनी कोशिकाओं से मिलकर बना होता है, तो बच्चे आंसर कर देंगे कि असंख्य कोशिकाओं से मिलकर बना होता है। फिर पूछ दिया कि कोशिका की संरचना कैसी होती है, बच्चे क्या हो जाएंगे, मौन हो जाएंगे, समस्यात्मक हो गया। शिक्षिका क्या करेगी, स्पष्टीकरण देगी कि सभी कोशिकाओं में तीन विहित कार्यात्मक क्षेत्र पाए जाते हैं। पहला है कोशिका या प्लाज्मा झिल्ली, दूसरा है केंद्रक और तीसरा है कोशिका द्रव्य। तो आप यहाँ से श्यामपट्ट पे बना के दिखा देंगे कि सबसे बाहर की ओर जो होगा वो कोशिका प्लाज्मा झिल्ली होगा, सबसे बाहर की लेयर। फिर उसके अंदर क्या होगा, केंद्रक होगा जो कि ऐसी गोलाकार संरचना होगी। और तीसरा दिखा दिया कि जो केंद्रक और कोशिका झिल्ली के बीच का जो स्पेस ये बच रहा है इसको हम क्या बोलेंगे, इसमें कोशिका द्रव्य भरा रहता है, जिसके अंतर्गत अंदर क्या होते हैं, विभिन्न तरह के कई तरह के कोशिकांग होते हैं। ठीक है, तो इस तरह से आप एक रफ डायग्राम बच्चों को बना के समझा दीजिएगा ब्लैक बोर्ड पे, और साथ ही साथ जब आप पढ़ाइएगा तो जो आप चार्ट पेपर लेके गए हैं तो उससे बच्चों को बताइएगा। आइए स्टार्ट शुरू करते हैं कि इसमें प्लाज्मा झिल्ली क्या होती है। कोशिका झिल्ली या प्लाज्मा झिल्ली, जिसे प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी कहते हैं, यह कोशिका के सबसे बाहरी त्रिस्तरीय परत होती है, मतलब तीन लेयर होती है जो लिपिड तथा प्रोटीन की बनी होती है। यह कोशिका के घटकों को बाहरी पर्यावरण से अलग करती है। प्लाज्मा झिल्ली लचीली होने के कारण कुछ पदार्थों को अंदर तथा बाहर जाने आने देती है तथा अन्य पदार्थों की गति को रोकती है, इसलिए इसे वर्णात्मक पारगम्य झिल्ली भी कहते हैं। ठीक है, श्यामपट्ट पे लिख दिया कि कोशिका से विभिन्न अणुओं का अंदर आना तथा बाहर निकलना विसरण प्रक्रिया के द्वारा होता है। ठीक है, उसके बाद अगला पॉइंट दे दिया कि कोशिका झिल्ली जंतु कोशिका को एक निश्चित आकार प्रदान करती है तथा जीव द्रव्य की रक्षा करती है। ठीक है, एक शेप शेप दे देती है, ऐसे करके एक शेप बना दिया। उसके अतिरिक्त क्या होता है, पादप कोशिका में कोशिका झिल्ली के अलावा कोशिका भित्ति भी होती है जो मुख्यतः सेलुलोज की बनी होती है। तो कह रहा है कि ये ये तो लेयर गोल सी थी ही, साथ ही साथ इस तरह से एक और संरचना बनी होती है जिसको हम क्या कहते हैं, कोशिका भित्ति कहते हैं। एक एक और संरचना होगी प्लांट कोशिका में, ठीक है, जिसके क्या कहेंगे हम, कोशिका भित्ति कहते हैं, जो कि प्लांट सेल में पाई जाती है और जो सेलुलोज से बनी होती है। सेलुलोज क्या होता है? यह एक जटिल पदार्थ होता है, ठीक है, यह एक जटिल पदार्थ होता है जो पौधों को संरचनात्मक दृढ़ता प्रदान करता है। तो ये आप बता दीजिएगा। उसके बाद तीसरा दूसरा पॉइंट है आपका केंद्रक के बारे में। क्या कह रहा है कि केंद्रक सामान्यतः एक कोशिका में एक ही केंद्रक पाया जाता है। केंद्रक के चारों ओर दोहरे परत का एक स्तर होता है जिसे केंद्रक झिल्ली कहते हैं। केंद्रक के अंदर गाढ़ा अर्ध तरल पदार्थ भरा रहता है जिसे केंद्रक द्रव्य कहते हैं। केंद्रक के अंदर छोटी गोलाकार संरचना होती है जिसे केंद्रिका कहते हैं। यानी कि केंद्रक के भी तीन पार्ट हो गए। तो इधर जो है श्यामपट पे लिख के दिखा दीजिएगा बच्चों को कि केंद्रक के तीन भाग होते हैं। पहला है केंद्रक झिल्ली, दूसरा है आपका केंद्रक द्रव्य और तीसरा है केंद्रिका। ये तीनों लिख के बता दीजिएगा, ठीक है। और साथ ही साथ कुछ एक पॉइंट और लिख दिया कि केंद्र को कोशिका का नियंत्रण केंद्र भी कहा जाता है। तो आपने ये भी लिख के बता दिया कि केंद्र नियंत्रण केंद्र कहा जाता है, ठीक है। उसका तीसरा पॉइंट है आपका कोशिका द्रव्य का। तो कोशिका द्रव्य यानी कि साइटोप्लाज्म, तो ये क्या है? कोशिका में कोशिका झिल्ली के अंदर केंद्रक को छोड़कर संपूर्ण पदार्थों को कोशिका द्रव्य कहते हैं। रवेदार जेली नुमा अर्ध तरल पदार्थ होता है, ठीक है, जो पारदर्शी एवं चिपचिपा होता है। इसमें बहुत से विशिष्ट कोशिका के घटक होते हैं जिन्हें कोशिका अंगक या कोशिकांग कहते हैं, ठीक है। और क्या बता दिया कि कोशिका द्रव्य की रचना जल एवं कार्बनिक तथा अकार्बनिक ठोस पदार्थों से होती है, ठीक है। तो ये तीन पॉइंट हो गए जो मेन कोशिका को बनाने का कार्य करते हैं। अब इससे रिलेटेड बोधात्मक प्रश्न पूछ लेंगे। तो पहला प्रश्न पूछ लिया, कोशिका को कितने कार्यात्मक क्षेत्रों में बांटा गया है? तो बच्चे आंसर कर देंगे तीन भागों में बांटा गया है। फिर पूछा इन तीनों भागों के नाम बताइए, तो हो गया कोशिका झिल्ली, केंद्रक और कोशिका द्रव्य। फिर तीसरा प्रश्न पूछ लिया, कोशिका भित्ति किसमें पाया जाता है? तो बच्चे बता देंगे कि पादप कोशिका में पाया जाता है। उसके बाद हमारा नंबर आता है दूसरे शिक्षण बिंदु का। तो दूसरा शिक्षण बिंदु है कोशिका अंग या कोशिकांग, मतलब कोशिका के अंदर कौन कौन से अंग है, ठीक है। तो उसमें पहले हम क्या करेंगे, विकासात्मक प्रश्न पूछ लिया बच्चों से कि कोशिका का नियंत्रण केंद्र किसे कहा जाता है, तो बच्चे आंसर करेंगे कि केंद्र को कहा जाता है। फिर सेकंड प्रश्न पूछ लिया, कोशिका द्रव्य की रचना किससे हुई है, तो किससे हुई है, तो बता देंगे बच्चे की जल एवं कार्बनिक एवं अकार्बनिक पदार्थों से होती है। फिर तीसरा प्रश्न पूछ लिया कि कोशिका द्रव्य में उपस्थित कोशिकांगों के बारे में आप क्या जानते हैं, तो बच्चे क्या हो जाएंगे, मौन हो जाएंगे, समस्यात्मक हो जाएगा। तो शिक्षिका क्या करेगी, स्पष्टीकरण देगी। आइए देखते हैं क्या दे रही है स्पष्टीकरण। तो इसमें पहला स्पष्टीकरण है कि कोशिका में पाए जाने वाले मुख्य कोशिकांग निम्नवत हैं। कौन कौन से कोशिकांग है, कोशिका के अंग कौन कौन से, तो पहला कोशिकांग है अंतर्द्रव्य अंतर्द्रव्य जालिका, जिसे कि एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम भी कहते हैं, ई आर शॉर्टकट में। तो यह कैसी है, यह कोशिका द्रव्य में आशयों और नलिकाओं के रूप में फैली रहती है। इसे कोशिका का कंकाल तंत्र भी कहते हैं। यह दो प्रकार की होती है, चिकनी अंतर्द्रव्यी जालिका और खुरदरी अंतर्द्रव्यी जालिका। इधर श्यामपट पे शॉर्टकट में लिख के दिखा दिया कि जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है वो दो प्रकार का है, चिकनी और खुरदरी एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, स्मूथ और रफ। और रफ क्यों है? वो राइबोसोम इसके ऊपर उपस्थित होता है जिसके कारण ये रफ होती है, ठीक है। उसके बाद इसके कार्य बता दीजिए कि क्या कार्य हैं। तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का, रेटिकुलम का कार्य क्या है? आंतरिक धारणा आधारण का, दूसरा है द्रव्यों के प्रत्यावर्तन का, और तीसरा कार्य क्या है? प्रोटीन संश्लेषण का है, ठीक है। उसके बाद दूसरा ऑर्गन है वो है गाल्जी उपकरण का। तो गाल्जी उपकरण यानी गाल्जी कॉम्प्लेक्स भी कहते हैं। इसकी खोज किसने की थी? कैमिलियो गोल्जी ने की थी। यह झिल्ली युक्त संरचना होती है जो एक दूसरे के ऊपर समांतर रूप से सजी रहती है। ये तीन प्रकार की होती है, सपाट कोश, बड़ी रिक्तिकाएं और आशय, ठीक है। और इसका कार्य दे दिया इधर श्यामपट पे, श्यामपट पे कार्य लिख के दिखा देंगे कि क्या कार्य है। तो कार्य में बता दिया कि कोशिकीय श्रावण का है और दूसरा है पदार्थों के संचयन का कार्य करती है, ठीक है। तीसरा है लाइसोसोम। तो लाइसोसोम को हम और क्या कहते हैं? इसे आत्मघाती थैली भी कहते हैं, यानी कि सुसाइडल बैग भी कहते हैं। और इसमें जल अपघटनीय, चूंकि इसमें एंजाइम पाए जाते हैं तो ये सभी कार्बनिक तथा अकार्बनिक पदार्थों को तोड़ने और पचाने का कार्य करती है। और साथ ही साथ इसका क्या मेन कार्य क्या है? यह कोशिका की साफ सफाई रखती है या करती है, ठीक है। उसके बाद जो है नेक्स्ट है माइटोकॉन्ड्रिया। तो माइटोकॉन्ड्रिया या कि इसको हम क्या कहते हैं? इसे बिजली घर भी कहते हैं। और ये दो दोहरी झिल्ली होती है। बाहरी झिल्ली कैसी होती है? छिद्रित होती है तथा भीतरी झिल्ली बहुत अधिक बलित होती है। और माइटोकॉन्ड्रिया का अपना डीएनए तथा राइबोसोम होते हैं। तो स्ट्रक्चर बना के दिखा दीजिए कि ये जो है माइटोकॉन्ड्रिया का, ऐसे जनरल बच्चों को दिखा दीजिए कि माइटोकॉन्ड्रिया बाहरी लेयर है और जो अंदर की लेयर है इस तरह से करके जो है वलित होती है, वो आपका माइटोकॉन्ड्रिया का स्ट्रक्चर हो गया, ठीक है। और माइटोकॉन्ड्रिया का कार्य क्या है? चूंकि बिजली घर है यानी कि इसके अंदर ऊर्जा है, तो ऊर्जा किसके अंदर होती है, किस फॉर्म में होती है? एटीपी के फॉर्म में होती है। तो इसमें लिख दिया कि एटीपी के निर्माण में मुख्य भूमिका निभाता है, ठीक है। कार्य हमने सारा श्यामपट पे लिख लिख के दिखा दिया। उसका नेक्स्ट ऑर्गन है वो है लवक, ठीक है। लवक जिसे प्लास्टिड भी कहते हैं, और ये किसमें पाया जाता है? ये केवल पादप कोशिका में पाए जाते हैं। ये मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, एक क्रोमोप्लास्ट जो कि रंगीन होते हैं और दूसरा है ल्यूकोप्लास्ट जो कि श्वेत तथा रंगहीन होते हैं, मतलब इसमें कोई कलर नहीं होता। और क्या है कि जो रंगीन होते हैं वो उसमें क्लोरोप्लास्ट भी पाया जाता है। तो प्रकाश संश्लेषण में क्लोरोप्लास्ट मुख्य भूमिका निभाता है, ये हमने श्यामपट पे लिख दिया, ठीक है। और प्लास्टिक में और आगे क्या लिख दिया हमने, जिस लवक में क्लोरोफिल वर्णक होता है उसे क्लोरोप्लास्ट कहते हैं। ल्यूकोप्लास्ट में तेली स्टार्च तथा प्रोटीन जैसे पदार्थ संचित होते हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट ऑर्गन है रसधानियां या रिक्तिका, जिसे वैक्यूल्स भी कहते हैं। ये ठोस अथवा तरल पदार्थों की संग्राहक थैलियां होती हैं। जंतु कोशिकाओं में रसधानियां छोटी होती हैं, जबकि पादप कोशिका में ये बड़ी होती हैं, ठीक है। और इसका कार्य क्या है? पादप कोशिका को स्फीति तथा कठोरता प्रदान करता है, ठीक है।
वैक्यूल्स का कार्य भी लिख दिया। उसके बाद सेवेंथ पॉइंट है राइबोसोम का। राइबोसोम क्या है? यह एक झिल्ली रहित कोशिका होती है जो अंतर्द्रव्यी जालिका के ऊपर दाने के रूप में लगी रहती है। आप आगे देखे होंगे ईआर के जो रफ रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम इसी कारण है। यह प्रोटीन तथा आरएनए से मिलकर बनी होती है और यह सबसे छोटा कोशिका अंग होता है। ठीक है, तो राइबोसोम के क्या कार्य है? यह प्रोटीन संश्लेषण में मदद करता है। राइबोसोम जो होता है प्रोटीन संश्लेषण में मदद करता है। उसके बाद लास्ट आर्गन जो है वो है तारक का है, जिसे सेंट्रोसोम भी कहते हैं। और ये किसमें पाया जाता है? ये जंतु कोशिका में पाया जाता है। और यह कैसी संरचना, यह तारे के समान संरचना होती है। इसके दो प्रमुख भाग होते हैं। पहला भाग है जिसे सेंट्रियोल कहते हैं, दूसरा भाग है सेंट्रोस्फीयर। ठीक है, और इसका क्या कार्य है? तारक कार्य का कार्य क्या है? कोशिका विभाजन में मदद करता है। ठीक है, उसके बाद इससे रिलेटेड बोधात्मक प्रश्न पूछ लिया तो हमने दो तीन क्वेश्चन पूछ लिया। पहला पूछ लिया कि कोशिका का बिजली घर किसे कहते हैं, तो बच्चे बता देंगे माइटोकॉन्ड्रिया को कहते हैं। फिर पूछ लिया आत्मघाती थैलियां किसे कहते हैं, तो बच्चे बताएंगे आत्मघाती थैलियां लाइसोसोम को कहते हैं। फिर थर्ड क्वेश्चन पूछ लिया कि लवक यानी कि क्लोरोप्लास्ट का मुख्य कार्य क्या है, तो बता देंगे बच्चे कि ये प्रकाश संश्लेषण में हेल्प करता है। उसका नंबर आता है पुनरावृत्ति प्रश्न का। तो पुनरावृत्ति प्रश्न में आप तीन से चार क्वेश्चन पूछ लेते हैं जो कि शिक्षण बिंदु से ही संबंधित होता है। तो इसमें पहला क्वेश्चन पूछ लिया कि एक यूकैरियोटिक कोशिका के कितने भाग होते हैं। दूसरा पूछा कोशिका झिल्ली का मुख्य कार्य क्या है। तीसरा पूछ लिया कि अंतःप्रद्रव्यी जालिका कितने प्रकार की होती है। और चौथा पूछा कि एक पूर्ण विकसित यूकैरियोटिक कोशिका में पाए जाने वाले प्रमुख कोशिकांगों के नाम बताइए। ठीक है, और हम पुनरावृत्ति प्रश्न में वही क्वेश्चन पूछने की कोशिश करते हैं जो हम श्यामपट्ट सारांश पे दे रहे होते हैं। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा इन चीजों का। उसका नंबर आता है मूल्यांकन प्रश्न का। मूल्यांकन प्रश्न आपको पता है कि पूरे शिक्षण बिंदु में से किसी भी एक छोटे एक आध प्रश्न पूछे जाते हैं बच्चों से, ताकि पता चले कि जो उन्होंने पढ़ाया गया है पूरा शिक्षण बिंदु वो उनको कितना समझ में आया है। तो जैसे हमने पहला क्वेश्चन पूछ लिया कि कोशिका का नियंत्रण केंद्र किसे कहते हैं, तो बच्चे बता देंगे कि न्यूक्लियस को यानी केंद्रक को। फिर पूछा कि उसका द्रव्य किससे मिलकर बना होता है, ये भी बता देंगे कार्बनिक और अकार्बनिक पदार्थों से मिलकर बना होता है। फिर तीसरा प्रश्न दे दिया कि पादप कोशिका में पाए जाने वाले प्रमुख मुख्य कोशिकांग कौन कौन से हैं, तो वो तो उनको याद करके बताना ही पड़ेगा। तो ये सारी चीजें हो गई मूल्यांकन प्रश्न के लिए। उसका नंबर आता है श्यामपट्ट सारांश का। तो श्यामपट्ट सारांश में आप इस तरह से अपना बना के ले जाएंगे कि कोशिका क्या है, कोशिका को तीन भागों में बांटा गया है, कोशिका झिल्ली, केंद्रक और कोशिका द्रव्य। ठीक है, फिर बताया कोशिका झिल्ली मुख्यतः आवश्यक पदार्थों को कोशिका के अंदर आने तथा बाहर जाने में मदद करती है। फिर तीसरा दे दिया कि अंतःप्रद्रव्यी जालिका दो प्रकार की होती है, चिकनी अंतःप्रद्रव्यी जालिका और खुरदरी अंतःप्रद्रव्यी जालिका। ठीक है, उसके बाद कोशिकांग कौन कौन से हैं, तो आठ तरह के कोशिकांगों के नाम बता दिया कि माइटोकॉन्ड्रिया, अंतःप्रद्रव्यी जालिका, लवक, गोल्जी बॉडी, लाइसोसोम, रसधानियां, राइबोसोम, तारका आदि, तारक आदि, ये जो हो गए आपके कोशिकांग हो गए।
उसका नंबर आता है गृह कार्य का, तो आप बच्चों को गृह कार्य में दे दीजिएगा कि पादप कोशिका तथा जंतु कोशिका का चित्र बनाकर लाना है, या फिर उनमें अंत, क्या अंतर है उसको याद करके आना। इस तरह से आप अपना अपने हिसाब से बच्चों को गृह कार्य दे दीजिएगा। सो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की पाठ योजना कोशिका की संरचना के ऊपर। फ्रेंड्स, आपको ये योजना कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगले lesson plan में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें। Take care, bye.